हेलो वरीवन दिस इस इस वीडियो में बात करने वाले हैं 11th admission process 2020 के बारे में तो admission process फिर से एक बार स्टार्ट हो चुकी है जो कि स्थगित कर दी चुकी थी ड्यू टू सी आरक्षन जो अनेरबल सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने से आरक्षन पर स्टे लगाया था उसके बज़ जो टाइम टेबले राउंड सेकेंड का मतलब की आपकी जब अड्मिशन प्रोसेस बंद हो गई उस समय आपका सेकेंड राउंड का अलर्टमेंट लगने वाला था लेकिन उसी दिन ही admission प्रोसेस बंद हो चुकी थी लेकिन आभी राउंड टू का जो स्केडूल है टाइम वेबसाइट पर आप चुका है तो वेबसाइट पर आप जाओगे तब वहाँ पर आपको नोटिपेकेशन पर दिख जाएगी कि अड्मिशन प्रोसेस अभी स्टार्ट हो रही है तो इस वीडिए में हम बात करने वाले है जो आपका राउंड टू का जो टाइम टेबल है आपको कब क्या करना है option firm भरना है या फिर नहीं और उसी के रिटेर सारी डीटेल्स हम इस वीडिए में देखने वाले है तो देखते हैं आपका राउंड टू का टाइम टेबल सो हलो अब देखते हैं आपका जो रिगूलर राउंड टू है उसका टाम टेबल 11 अर स्टोरण निकलने वाली है मतलब कि कितने सेट्स एक्छल में इस लाउंड की लिए लिएूने वाली है वो क्योंकि आप एक बात भाझते हैं कि वो के आपका जो स्टूरंश है , वह अब रिलीज की जाएंगी दूसरे स्टूडन से उनके लिए मतलब कि उनके लिए रिजर्ब थी वह अभी दूसरे स्टूडन्स को भी वह वह भी आडमिशन ले सकते तो वह कब आपको पहते चलना वाई 26th of November को पता चलने वाला है तो उसके नीचे हम जाएंगे तो 26th of November से लेके एक December 2020 तक आपको क्या करना है कि सबसे पहला पॉइंट उनने बता है प्रोविजन फॉर स्टूडन्स टू सिलेक निव कैटेगरी अधर देन सबसे तो स्टूडन्स जह है उनको अभी दूसरी कैटेगरी चूज करने आ सकती है इस समय में और उसके बाद अप्लिकेशन फॉर्म एडिट एंडड च्वाइस फिलिंग अप्डेडेशन ऑफ ऑफ प्रोविजन फॉर्म एडिट कर सकते हो इसे बाता रहे उसके बाद न्यू स्टूडन्स कैन अलसो सब्मिट देर पार्ट वन और टू दूरिंग इस स्टूरेशन तो पार्ट वन भी बर सकते हो यह कि बहुत सारे चांसे दिये है उन्हें पार्ट वन बरने का आभी बर दे स्टूरेशन फोड़ वड़ी इंपार्टन बात है समझे आप आप पार्ट वन में आपने एक आपको फॉर्स्ट प्रप्रिंस मिला था लेकिन वहाँ पे आपने अडिमिशन नहीं लिया था तो आप फिर भी राउंट टू के लिए लिजिवल हो वैसे तो राउंट वन में आपको first preference मिल गया और उपने वो नहीं लिया तो आप आगे के जो admissions round होते हैं उनमें eligible नहीं होते हो लेकिन इस साल इस situation के बज़े से आपको students को इस साल भी उन्होंने chance दिया है तो guidance center will verify the application form as per the guidelines issued earlier तो जिनका पार्ट वन भरने जाएंगे उनका वह verify भी कर देंगे guidance center तो यह जो समय है आपका जो 26th of November से लेके first December तक का है उसमें आप क्या कर सकते हो इंपोर्टन बात आपका जो option form है वह आप edit कर सकते हो या फिर जहसा था वैसा ही आप रख सकते हो यह important मतलब कि option form भरा है अपड़ेडेशन वह वह भी आप सेकेंड आफ नेंबर सब्सक्राइब कर सकते हो उसके बाद 3rd December से लेके 4th of December तक फिर से time processing लेने वाले है मतलब कि जो आपका result लगने वाला है college का allocation लगने वाला है तो उसके लिए वो processing का time ले रहे है उसके बाद 5th of December को सबसे बढ़ी important बात आपका college का allocation कौन सा college आपको मिलने वाला है मिला है वो आपको 5th of December को समझने वाला है round 2 का और उसके बाद ही cut of list भी निकलेगी second round की जो कि of course निकलेगी round question मिलने के बाल और display of student list in the concern colleges मतलब कि कौन से college में कौन कौन से student को admission में वो भी इस समय में आपको समय में आएगा और आपको SMS बे आएगा कि आपको कौन सा college मिलने वाला है या फिर आप देखिए समय में आ जाएगा तो 5th December को समझेगा कि आपको कौन सा college मिलने वाला है उसके बाद 5th of December 18 बजे से 9 December 5 बजे तक आपको online admission लेना है और quota admission प्रो होने वाला है आपको management seats surrender करने हो वो college करते है आप नहीं करते है तो वो भी इस समय में होने वाला है और new students can also submit their part 1 और part 1 आप 5 December से 9th of December तक भी बर सकते है और उसके बाद 9th of December को है time for junior colleges to upload status for admitted students on the website ये college का खाम है आपका नहीं 10th of December को display of vacancy list for the third regular admission round 10 December को आपको जो 3rd round है उसके लिए कितने जगा बची हुई है वो आपको समझ में आएगा और उसके बाद 3rd round start हो जाएगा और नीचे कुछ notes दिये हो उन्होंने वो general notes है वो instructions दिये है वो बोल रहे कि all students who have confirmed their admission in the junior college through the central round to any court admission process would be allowed to in further rounds in तो आपने किसी एक round में आपको college मिला है तो आप further rounds के लिए eligible नहीं होंगे और junior colleges will be permitted to surrender and the record quota seats as per the admission schedule and instructions given for the time आपको जो instruction दे चुके है वो college का काम है college जो शीट बात है तो पूरी overall यह जो PDF देखेंगे हम जो की website पे आ चुके है उसका conclusion निकालेंगे तो 26th of November से 1st of December तक आपको जो आपका option form है वो आप edit कर सकते हो और 2nd December तक भी कर सकते हो option form edit उसके बाद आपको 5th of December को समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सा college मिला है और उसके बाद 5th of December से लेके 9th of December तक आपको online admission जिस भी college में मिला है वहाँ पे लेना ही ओके ठीके दोस्तों जो भी students 11th admission process में अभी है उन सभी को all the best आप कुछ भी डरिये मत आप admission process फिरसी चालू हो भी है अच्छे से form भर दीजे आपको option form केसे बरना है यह जानना होगा तो link description box में दे रहा हूँ पार्ट वन केसे बरना है उसका भी link description box में दे रहा हूँ वह भी आप देख सकते हो यही बात time travel के बारे में आपको बैदा नहीं थे वीडियो अच्छा लगा हो तो like करना है चानल पर नहीं हो तो subscribe भी करना है कुछ doubt और रहा हो तो comment section में पूर्श चतो या फिर Instagram पर भी DM कर सकते हो लिंक description box में है तो ठीक है तो मिलते है अगले वीडियो में इसी informative वीडियो के साथ में आपके लिए start and just do it very all the way